नमस्ते प्यारे दोस्तों, ये है रफ नोटबुक, ठीक है। तो इसका आज मैं आपको होलसेल प्राइस बताऊंगा, बट मैं चाहता हूं होलसेल प्राइस बताने से पहले आप लोगों को इसका क्वालिटी दिखा दूं कि कितना घटिया रफ नोटबुक है या अच्छा रफ नोटबुक है। ये चीज़ का जानकारी होना भी आपको बहुत ज़रूरी है, राइट। तो सबसे पहले तो आप इसका कवर देख लीजिए। ये जो कवर है ये किताबी कवर है। अब किताबी कवर का मतलब क्या होता है कि इंग्लिश स्कूल में जो आप लोग देखते हैं हर साल बुक बदल जाता है ना, और जो पीछे साल वाला बच जाता है वो बुक का यूज हो जाता है यहाँ पर, उसके कवर को यूज किया जाता है ये रफ नोटबुक में, ठीक है। और ये बैक का फिनिशिंग आप देख रहे हैं बहुत ही मस्त है, बट क्लासमेट के जैसा फिनिशिंग नहीं है, राइट। क्लासमेट के जैसा फिनिशिंग नहीं है। और ये देखो इसका साइड फिनिशिंग रफ नोटबुक के मामला में बहुत टॉप है। मार्केट में तो इतना फिनिशिंग वाला रफ नोटबुक बहुत कम आता है, राइट। आगे का फिनिशिंग देखो, ठीक है, देख रहे हो सारा का सारा एकदम सुपर है। पेज क्वालिटी आप रफ सुनने के बाद आपको लग रहा होगा एकदम घटिया होगा, लेकिन नहीं, देखिए ना एकदम घटिया पेज नहीं है, अच्छा है। पेज का क्वालिटी रफ नोटबुक में जो आता है ना बहुत सारा घटिया टाइप का, उससे अच्छा है, एकदम रद्दी नहीं है। देखिए ना एकदम रद्दी नहीं है। मोटाई भी देख लीजिए। तो जितना मोटा ये जो मेरे हाथ में रफ नोटबुक है ना, कोई भी उठा लो, सबका सेम मोटाई है। जितना मोटा ये मेरे हाथ में अभी जो देख रहे हो ना रफ नोटबुक, ये मार्केट में आपको साठ रुपया में देगा या तो पचपन में देगा, ठीक है, साठ या पचपन के आसपास आपको मिलेगा। बट neodeal में आपको ये फोर्टी फाइव रुपीज़ में मिल जाएगा। पैंतालीस रुपये में आपको ये रफ नोटबुक मिल जाएगा। अभी थोड़ा पेपर का रेट बढ़ा हुआ है, जिसके रीज़न से neodeal में भी कुछ पेपर्स का रेट बढ़ गया है, नोटबुक का रेट बढ़ गया है। तो कोशिश जारी है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सस्ता में और अच्छा क्वालिटी उपलब्ध कराएं, ठीक है। ये neodeal का कोशिश जारी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दूर तक शेयर कर दीजिए। जो भी बच्चे मार्केट में ठका रहे होंगे वो नहीं ठकाएंगे। पाँच दस रुपया ही बचा पर कॉपी, बहुत बचा भाई। छोटा छोटा बचत ही शायद एक दिन आपको बड़ा बचत करने का योग बनाएगा। वीडियो को शेयर कीजिए और फोर्टी फाइव रुपीज़ में नोटबुक को खरीदिए।